नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज हम इस चैप्टर के ncert क्वेश्चंस करेंगे। देखो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संसार के अधिकांश महान पतन इस प्रकार वर्गीकृत किए गए हैं। देखो महान पतन का मतलब है बड़े बड़े पतन, तो बड़े बड़े पतन को क्या कहते थे? विस्तृत पतन कहते थे ना। तो इसमें ऑप्शन देखो, पहला नौसेना पतन नहीं, जो नेवी के पोर्ट्स होते हैं उनको बोलते हैं नौसेना पतन। तो तेल पतन जहाँ पे जो है ऑयल का इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो वो होते हैं तेल पतन। औद्योगिक पतन जहाँ पे इंडस्ट्रीज़ हो, ठीक है, इंडस्ट्रीज़ का सामान इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता हो। और जो बड़े बड़े पतन होते हैं उन्हें बोलते हैं हम विस्तृत पतन। तो इसका आंसर हो जाएगा विस्तृत पतन। अब देखो सेकंड क्वेश्चन, निम्नलिखित महाद्वीपों में से किस एक से विश्व व्यापार का सर्वाधिक प्रवाह होता है? यानी कि पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा ट्रेड किस एरिया से होता है? एशिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका या अफ्रीका? तो इसका आंसर होगा उत्तरी अमेरिका। जहाँ पे कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है वहाँ पे बहुत ज़्यादा व्यापार होता है, क्योंकि जो यूरोप से वो लोग ट्रेड करते हैं उसका नंबर बहुत ज़्यादा है। तो मैंने आपको पढ़ाया था ना जब ये चीज़ें पढ़ाई, तो यूरोप और अमेरिका में बहुत ज़्यादा व्यापार होता है। तो ये वो एरिया है जहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रवाह होता है विश्व व्यापार का। अब देखो थर्ड है, हमें इसमें ओपेक का कौन सा मेंबर है ये बताना है। देखो ब्राज़ील, वेनेजुएला, चिली या पेरू। इसका आंसर है वेनेजुएला। वेनेजुएला ओपेक देशों में शामिल है। बाकी ओपेक के देश कौन से हैं? ये जो हमारे यहाँ एशियन कंट्रीज़ है कई सारी, जैसे कि ईरान, इराक, ये सारी ओपेक कंट्रीज़ आती हैं। तेल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज़ का जो ग्रुप है उसे बोलते हैं ओपेक। तो वेनेजुएला इसमें शामिल है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, वेनेजुएला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, निम्न व्यापार समूहों में से भारत किसका एक सह सदस्य है? भारत किसका मेंबर है ये बताना है हमें। इसमें पहला है SAFTA, South Asian Free Trade Association या एग्रीमेंट। उसके बाद है ASEAN, A S E A N, ASEAN का मेंबर है भारत। उसके बाद O E C D, O E C D का मेंबर है। उसके बाद है ओपेक। अब ओपेक का मेंबर भी नहीं है भारत, ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज है उसमें कुछ, तो ओपेक का मेंबर भारत नहीं है। ना ही भारत ओ ई सी डी का मेंबर है, ना ही भारत आसियान का मेंबर है। आसियान कंट्री देख लो, हमारे जो ईस्ट साइड में पड़ती हैं वो कंट्रीज़ हैं, इसमें Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam, Laos, Cambodia, Brunei, ये सारे देश आते हैं। ये दस कंट्रीज़ का ग्रुप हुआ करता था आसियान। भारत जो है आसियान का मेंबर नहीं है। अब बचा है हमारा first SAFTA, S A F T A. SAFTA की फुल फॉर्म ही क्या है? South Asian Free Trade Agreement. ठीक है, तो साउथ एशिया में यानी कि हमारे एरिया में, हम कौन से एरिया में पढ़ते हैं? साउथ एशिया में। तो हमारे जो देश हैं, हमारे पड़ोसी जितने भी हैं, जैसे कि नेपाल है, श्रीलंका है, मालदीव्स है, भूटान है, बांग्लादेश है, इन कंट्रीज़ के साथ हम साफ्टा शेयर करते हैं और इसमें हम फ्री ट्रेड की बात करते हैं। आपस में हम व्यापार में बहुत सारी छूट रखते हैं, कई सारे टैक्सेस को हमने कम किया है, आपस में बहुत सारी चीज़ों पर से टैक्स हटाए हैं। तो भारत जो है वो साफ्टा का मेंबर है। ठीक है, भारत और भारत के पड़ोसियों का ग्रुप है ये साफ्टा।
तो इसका आंसर इस बुक में गलत दे रखा है आसियान, इसका ऑप्शन सेकंड नहीं होगा, इसका आंसर होगा फर्स्ट साफ्टा। भारत साफ्टा का मेंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विश्व व्यापार संगठन के आधारभूत कार्य कौन कौन से हैं? यानी डब्ल्यू टी ओ जो है, यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, उसके काम क्या क्या हैं? अब देखो ट्रेड से जुड़ी हुई सारे काम करता है ये। तो देखो जनवरी उन्नीस सौ पचानवे से गेट को विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ में रूपांतरित कर दिया। जो पहले general agreement on trade and tariff हुआ करता था, उसको क्या बना दिया गया उन्नीस सौ पचानवे में वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन विश्व व्यापार संगठन बना दिया गया। इसके आधारभूत कार्य निम्नलिखित हैं। पहला है, विश्व व्यापार संगठन एकमात्र ऐसा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो राष्ट्रों के मध्य वैश्विक नियमों का व्यवहार करता है, यानी कि इंटरनेशनल रूल्स लगाता है देशों के बीच में व्यापार को लेकर। पहला काम है इसका ये। दूसरा, यह विश्वव्यापी व्यापार तंत्र के लिए नियमों को नियत करता है, यानी कि रूल्स बनाता है, उनके लिए नियम बनाता है। तीसरा पॉइंट है, इसके सदस्य देशों के मध्य विवादों का निपटारा करते हैं, यानी आपस में अगर कोई लड़ाई झगड़े हो जाएं, विवाद हो जाए, डिस्प्यूट हो जाए, तो उस चीज़ को सुलझाता है ये। फोर्थ है, यह विश्व को उच्च सीमा शुल्क और विभिन्न प्रकार की बाधाओं से मुक्त करवाता है। उच्च सीमा शुल्क यानी कि जो बॉर्डर पे टैक्स लगता है वो टैक्स वगैरह कम करवाने का काम करता है ये, और भी बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन से छोटी कंट्रीज़ को बचाता है और सभी को व्यापार करने के मौके देता है। यानी कि हमें ये पता चल गया कि डब्ल्यू टी ओ का काम है व्यापार से जुड़ी हुई सारी चीज़ें करना। तो व्यापार को अच्छा करने के लिए, व्यापार को बढ़ाने के लिए डब्ल्यू टी ओ हमेशा काम करता रहता है। ऋणात्मक भुगतान संतुलन का होना किसी देश के लिए क्यों हानिकारक होता है? इस चीज़ का मतलब समझो आप सबसे पहले कि ऋणात्मक भुगतान संतुलन क्या है। देखो, जब चीज़ें नेगेटिव में चलने लग जाएं तो वो होता है ऋणात्मक भुगतान संतुलन, यानी कि चीज़ों का संतुलन ख़राब हो गया। देश में प्रोडक्शन कम होता हो और चीज़ों का यूज़ ज़्यादा होता हो तो वो चीज़ें नेगेटिव में चली जाएंगी ना, कर्जा देश के ऊपर बढ़ता चला जाएगा ना। जैसे अभी फ़िलहाल पाकिस्तान के साथ हो रहा है, पाकिस्तान ने बहुत ज़्यादा कर्जा चाइना से ले लिया है। अब चाइना आने वाले टाइम पे क्या करेगा, पाकिस्तान की ऐसी हालत हो जाएगी कि वो एक तरीके से गुलाम बन जाएगा चाइना का, ये मान लो आप, क्योंकि उसने इतना सारा लोन ले लिया, चुकाने के लिए उसके पास कोई प्रोडक्शन नहीं है, कोई चीज़ नहीं है जिससे वो उस कर्जे को वापस दे सके। तो जब भी देश में प्रोडक्शन नहीं होता, प्रोडक्शन कम होता है और चीज़ों पर ज़्यादा खर्च होता है, तो वो ऋणात्मक चली जाती हैं चीज़ें, नेगेटिव में चली जाती हैं। तो ऋणात्मक का मतलब है नेगेटिव, भुगतान यानी कि जो पैसा वगैरह या कोई भी चीज़ है देश की प्रोडक्शन है उसको चुकाना, संतुलन मतलब कि बैलेंस होना। तो ऋणात्मक में हो जाता है बैलेंस, यानी कि बैलेंस ख़राब हो जाता है। एक देश की आर्थिक स्थिति के लिए व्यापार संतुलन एवं भुगतान संतुलन के गंभीर निहितार्थ होते हैं। ठीक है, अगर व्यापार कंट्रोल में है और भुगतान कंट्रोल में है तभी चीज़ टिक पाएगी, अगर ये चीज़ नहीं है तो क्या परिणाम निकलते हैं इसके, गंभीर यानी कि बहुत ही बुरे परिणाम निकल सकते हैं। एक ऋणात्मक संतुलन का अर्थ होगा कि देश वस्तुओं के क्रय पर उससे अधिक व्यय करता है, यानी जितनी वो चीज़ें बनाता है उससे ज़्यादा वो खर्च करता है, जितना कि अपने सामानों के विक्रय से अर्जित करता है। ठीक है, यानी कि अगर दूसरे देशों से वो सामान ले रहा है, वहाँ पर ज़्यादा टैक्स भर रहा है, वो उसके देश में जो सामान आ रहा है उसे कम टैक्स मिल रहा है। तो टोटल सिंपल सी बात यह है कि खर्चा ज़्यादा हो रहा है, कमाई कम हो रही है, तो ये क्या हो जाता है, मिसबैलेंस हो जाता है चीज़ का।
यह अंतिम रूप में वित्तीय संचय की समाप्ति को अभिप्रेरित करता है। कितनी मुश्किल से लाइन लग रही है, वित्तीय संचय की समाप्ति को अभिप्रेरित करता है। इसका मतलब बिल्कुल सिंपल है कि पैसे ख़त्म हो जाते हैं। वित्तीय संचय मतलब पैसे, समाप्ति मतलब ख़त्म होना, अभिप्रेरित मतलब हो जाती है, तो क्या हो जाते हैं भाई, पैसे ख़त्म हो जाते हैं, देश का बुरा हाल हो जाता है, देश गरीब हो जाता है, ये कह रहे हैं इसमें। ठीक है, तो आप सिंपल लैंग्वेज में भी इसको लिख सकते हो। आप इसका मतलब बस ये समझ लो कि ऋणात्मक भुगतान संतुलन का मतलब है विक्रय कम हो जाए, क्रय ज़्यादा हो जाए, व्यय अधिक होगा और क्रय कम होगा, तो सीधी सी बात है नुकसान होना ही है, मिसबैलेंस हो जाएगा चीज़ों का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, व्यापारिक समूहों के निर्माण द्वारा राष्ट्रों को क्या लाभ होते हैं। जो हमने इसमें ग्रुप्स पढ़े थे, जैसे कि आसियान बना हुआ है, साफ्टा है, ठीक है, उसके अलावा यूरोपियन यूनियन है, ये क्या है, सारे व्यापारिक ग्रुप हैं। इन लोगों ने आपस में मिलकर व्यापार करने की बात की और सभी एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं और अच्छे से व्यापार करते हैं। यही क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं कि जो व्यापारिक समूह होते हैं उनसे क्या देशों को लाभ होता है? बिल्कुल होता है भाई, अगर नहीं होता तो क्यों बनाए गए ग्रुप। आपने सुनी है ना ये बात कि एकता में शक्ति होती है, तो वही बात है ये कि अगर यूनिटी के साथ रहेंगे, एक साथ व्यापार करेंगे तो उससे वो बहुत आगे बढ़ सकते हैं। तो इसके बहुत सारे लाभ हैं। अब आंसर देखो, प्रादेशिक व्यापार समूह व्यापार की मदों में भौगोलिक सामीप्य, समरूपता और पूरकता के साथ देश के मध्य व्यापार को बढ़ाने में सहायता करते हैं। यानी कि जितने भी व्यापार समूह होते हैं वो क्या करते हैं, सामीप्य यानी कि एक दूसरे को निकट लेके आते हैं, समरूपता यानी कि एक जैसी चीज़ वो डेवलप कर पाते हैं, उनमें दोस्ती बढ़ती है, ठीक है, पूरकता यानी एक दूसरे की हेल्प कर पाते हैं। अगर एक देश को किसी चीज़ की कमी हो जाए तो दूसरे देश प्रोवाइड कराते हैं, अगर उन देशों को कमी हो जाए तो वो देश प्रोवाइड कराता है, तो साथ मिलकर पूरकता का वो काम करते हैं और व्यापार बढ़ाने में मदद करते हैं। ये व्यापार पर लगे प्रतिबंध हटाने में सहायता करते हैं। जो ज़्यादा हार्ड रूल्स एंड रेगुलेशंस लगी होती हैं उन चीज़ों पर भी रोक लगाते हैं। ये प्रादेशिक व्यापार को बढ़ावा देते हैं, यानी अपने एरिया में ये अपने व्यापार को बढ़ावा देते हैं और आगे निकल जाते हैं। तो व्यापारिक समूह हर तरीके से हमें फ़ायदा करते हैं। आप सिंपली इस क्वेश्चन को अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हो कि आपस में क्या हो जाती है, समरूपता बढ़ जाती है, व्यापार में बढ़ोतरी होती है, टैक्सों को कम कर दिया जाता है, एक दूसरे की हेल्प की जाती है, आर्थिक उन्नति होती है। ठीक है, सारी बातें आप इसमें लिख सकते हो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बहुत ही मेन क्वेश्चन है आपका ये, पतन के बारे में पूछा, यानी कि जो पोर्ट्स होते हैं उनके बारे में पूछा कि क्या वो व्यापार में सहायक है। देखो व्यापार में सहायक क्या सबसे मेन चीज़ है पतन। जो भी पोर्ट्स होते हैं उनको क्या कहते हैं, गेटवे ऑफ ट्रेड, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की दुनिया के प्रवेश द्वार, यानी वहीं से सारा व्यापार होता है। मैंने आपको ये बात समझाई थी ना कि हम जितना भी व्यापार करते हैं दूसरे देशों से, हम अधिकतर समुद्र के रास्ते से करते हैं, पानी के रास्ते से करते हैं। तो अगर पानी के जहाज़ों से, पानी के रास्तों से हम व्यापार करते हैं तो उसमें सबसे बड़ा रोल तो बंदरगाह यानी कि पोर्ट्स या पतन का ही होगा। ठीक है, तो पतन सबसे मेन भूमिका निभाते हैं international trade में। देखो पतनों के लाभ, पहला है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की दुनिया के मुख्य प्रवेश द्वार पोताश्रय तथा पत्तन होते हैं। ठीक है, गेटवे ऑफ ट्रेड क्या कहे जाते हैं? पत्तन या पोताश्रय। इन्हीं पत्तनों के द्वारा जहाजी माल तथा यात्री विश्व के एक भाग से दूसरे भाग को जाते हैं। जैसे एयरप्लेन्स के लिए एयरपोर्ट होता है, वैसे ही पानी वाले जहाज़ों के लिए ये पोर्ट्स होते हैं। तो अगर एयरपोर्ट ही नहीं होगा तो प्लेन उतरेंगे कहाँ पे? जिस तरीके से एयरपोर्ट का रोल है एयरवेज में, वैसे ही पत्तन का रोल है वाटरवेज में। दूसरा पॉइंट, पतन जहाज के लिए गोदी लादने उतारने व भंडारण हेतु सुविधाएं प्रदान करते हैं। गोदी लादने का मतलब है यहाँ पर जहाज खड़े होते हैं, उनके लिए प्रॉपर जगह होती है, वहाँ से माल को इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया जाता है, लोडिंग की जाती है, सारी चीज़ें होती हैं वहाँ पे। इन सुविधाओं को प्रदान करने के उद्देश्य से पतन के प्राधिकारी नौगम्य द्वारों का रखरखाव, रस्सों व बजरों की व्यवस्था करने और श्रम व प्रबंधकीय सेवाओं को उपलब्ध कराने की व्यवस्था करते हैं। अब आपको लैंग्वेज थोड़ी टफ लगी होगी ये कि ये क्या आ गया भाई, बजरों की व्यवस्था करना और प्रबंधकीय सेवाएं करना। बिल्कुल सिंपल समझो, जो भी यहाँ के गेटवे होते हैं उनका रख रखाव करना। उसके अलावा रस्सों व बजरों का मतलब है छोटी छोटी नाव, तो रस्सों और बजरों यानी कि जो भी रोप्स वगैरह हैं वहाँ पे बांधने के लिए पूरा मैनेजमेंट होता है, छोटी छोटी जो नाव हैं इन सभी की व्यवस्था की जाती है। श्रम यानी कि लेबर, माल को ढोना इधर से उधर ले जाना। प्रबंधकीय सेवा यानी कि मैनेजमेंट करना वहाँ पे पूरा। प्रबंधन का मतलब क्या होता है? मैनेजमेंट। आप इन वर्ड्स को अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हो, ज़्यादा ज़रूरी नहीं है ऐसा ही लिखो आप बिल्कुल। तो मैं आपको ये मुश्किल वाले वर्ड भी समझा रहा हूँ साथ साथ, आप अच्छे से समझ लो इनको, फिर आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हो। आप यहाँ पे ये लिख सकते हो कि यहाँ पे जहाज़ों को रोकने की पूरी व्यवस्था होती है, माल को उतारने और चढ़ाने की पूरी व्यवस्था होती है, छोटे छोटे जहाज़ों से भी व्यवस्थाएँ की जाती है, उन जहाज़ों का रख रखाव किया जाता है, श्रमिक जो हैं वो भी यहाँ पर लगे होते हैं और बहुत सारे प्रबंधकीय काम किए जाते हैं, सारी चीज़ का मैनेजमेंट कर लिया जाता है। ये बातें आप अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो। तो दूसरे पॉइंट में यही सारी बातें कही गई हैं। अब देख लो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो पोर्ट्स हैं उनके प्रकार पूछे हैं आपसे, पतनों के प्रकार। पहला है अंतर्देशीय पतन। अब देखो अंतर्देशीय पतन कैसे होते हैं, मैंने आपको जब चैप्टर पढ़ाया था तो वहाँ पे वीडियो में आपने देखा होगा कि किस तरीके से अंदर की तरफ पोर्ट बने होते हैं। तो जब भी कोई पतन अंदर की तरफ बना हो, जैसे समुद्र से अगर कोई ज़मीन टच होती है तो उसमें अंदर जाने का रास्ता हो, चाहे वो नदी के द्वारा हो कोई या नहर के द्वारा हो कोई, तो बिल्कुल समुद्र के किनारे पर पतन नहीं होता, ये ये अंदर की तरफ होता है। नदी वगैरह की मदद से जहाज़ देश के अंदर तक चले जाते हैं। तो अंतर्देश यानी कि ज़मीन के अंदर ये पतन होते हैं, बिल्कुल समुद्र के किनारे पर नहीं होते। ठीक है, आपको यही समझना था बस इसमें कि अंतर्देशीय पतन समुद्री तट से अंदर की तरफ होते हैं। तो देखो पहली लाइन है इसमें, ये पतन समुद्री तट से दूर अवस्थित होते हैं, यानी कि समुद्री तट पर नहीं होते, उससे दूर होते हैं। ये समुद्र से एक नदी अथवा नहर द्वारा जुड़े होते हैं। ठीक है, या तो नदी से या नहर से जुड़े होते हैं।
ऐसे पतन चौरस तल वाले जहाज या बजरे द्वारा ही गम्य होते हैं। अब गम्य होते का आप सोच रहे होगे पता नहीं क्या मुश्किल सा वर्ड आ गया। गम्य होते का मतलब है कि वहाँ पे आप जा सकते हो, पॉसिबल है वो चीज़। तो चौरस तल वाले जहाज यानी जो फ्लैट जहाज होते हैं या बजरे होते हैं, छोटे जहाज या छोटे जहाज़ इन पतनों में जा सकते हैं, या जो बिल्कुल चौरस जो चौकोर शेप वाले तल होते हैं वो वाले जहाज़ इसमें जा सकते हैं, क्योंकि नदियों में चलता है आगे चल के जहाज़। समुद्र में तो बहुत पानी होता है, वहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, पर जब अंदर की तरफ एंटर करता है तो नदी में जब घुसता है जहाज़ तो वहाँ पे हर टाइप के जहाज़ नहीं चल सकते, छोटे जहाज़ और चौरस तल वाले जहाज़ ही चल सकते हैं। अब आपको सिंपली इसमें उदाहरण याद रखने हैं, ठीक है, कि कौन से कौन से पोर्ट अंतर्देशीय हैं। इसमें पहला दिया है मैनचेस्टर, ये जो पोर्ट है ये भी एक नहर से जुड़ा हुआ है। उसके बाद दिया है मैफिन्स, ये भी मिसिसिपी नदी के ऊपर है। उसके बाद राइन जो बताया था मैंने, राइन वाटरवे, राइन वाले रास्ते पर भी कई सारे पोर्ट ऐसे हैं, जैसे कि मैनहिम, ड्यूसबर्ग, ये भी क्या है, अंतर्देशीय पतन है जो कि अंदर की तरफ बने हुए हैं। और सबसे मेन आपको याद रखना है कोलकाता जो है, कोलकाता भी समुद्र से बहुत अंदर की तरफ है, ठीक है। तो कोलकाता जो है वो हुगली नदी पर बना है और वो अंदर की तरफ है, ठीक है। तो कोलकाता वाला जो पोर्ट है वो भी क्या है, अंतर्देशीय पतन है। तो आपको इसमें सिंपली ये याद रखना है कि अंतर्देशीय पतन होते क्या हैं। बस आप ये बता देना कि ये समुद्र तट पर नहीं होते, अंदर की तरफ बने हुए होते हैं। उसके अलावा आप बस एग्जाम्पल याद कर लेना। तो अपनी लैंग्वेज में इस पूरे क्वेश्चन को आप लिख देना, ज़्यादा ऐसी लैंग्वेज लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप बस ये लिख देना कि अंदर की तरफ बने होते हैं, पर एग्जाम्पल आपको याद करने पड़ेंगे। एग्जाम्पल आपके यही होने चाहिए, तो इनको अच्छे से आप याद करना। हेडिंग और एग्जाम्पल, इन दो चीज़ों पर बहुत फोकस रखो, क्योंकि इसी से आपके मार्क्स अच्छे बनेंगे, ठीक है। एक्सप्लेन तो आप खुद भी कर सकते हो। अब देखो दूसरा पॉइंट है बाह्य पतन। बाह्य आप नाम से ही समझ गए कि बाहर की तरफ बने होंगे भाई, वो अंतर्देशीय थे तो वो अंदर बने थे, अब ये बाह्य पतन है तो ये बाहर की तरफ बने हैं। ये गहरे जल के पतन हैं जो वास्तविक पतन से दूर बने होते हैं। ये उन जहाज़ों जो अपने बड़े आकार के कारण उन तक पहुंचने में अक्षम है को ग्रहण करके पैतृक पतनों को सेवाएं प्रदान करते हैं। जो बहुत बड़े बड़े जहाज़ हैं जो कि अंतर्देशीय पतनों में नहीं घुस सकते या बिल्कुल समुद्र के किनारे तक नहीं पहुंच सकते, बड़े बड़े वो जहाज़ वहीं पर रुक जाते हैं। फिर यहाँ से सामान को छोटे जहाज़ों में लोड कर करके दूसरे पतनों तक पहुँचाया जाता है। उदाहरण के लिए एथेंस तथा यूनान में इसके बाह्य पतन पिरेयस एक उच्च कोटि का संयोजन है। तो इसमें आप ये याद रख लेना कि एथेंस और यूनान में जो बंदरगाह है, एथेंस और यूनान में जो पतन है वो बाह्य पतन है। इसमें आप ये समझ लो समुद्र के अंदर भी तो ज़मीन होती है, जैसे हमारी ज़मीन कहीं पे ऊंची कहीं पे नीची होती है, तो कुछ एरिया ऐसे हो जाते हैं कि बिल्कुल समुद्र के किनारे तक या अंदर की तरफ जहाज़ नहीं पहुंच पाते, तो समुद्र में थोड़ी दूरी पर ही, किनारे से थोड़ी दूर ही बंदरगाह बनाए जाते हैं, ठीक है, उन्हीं को बोलते हैं बाह्य पतन।
जो बाहर की तरफ होते हैं। जो अंदर की तरफ हो वो अंतर्देशीय पतन, जो बाहर की तरफ हो वो बाह्य पतन। मैंने जब आपको चैप्टर पढ़ाया था तो आपको ये सारी चीज़ें समझाई थी। तो अगर किसी बच्चे ने चैप्टर वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो उन वीडियोस को ज़रूर देखो, वहाँ पर मैंने आपको वीडियोस में पूरा दिखाया है कि कौन से पोर्ट कैसे होते हैं, ठीक है, उनको आप अच्छे से देख लेना। जो भी मैंने आपको वहाँ पे समझाया है उन चीज़ों को बस एक बार समझ लेना और अपनी लैंग्वेज में लिख देना, आपका आंसर बिल्कुल सही होगा फिर।
लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मुझे पता है ये लाइन सुन सुनकर आप लोग बोर हो चुके हो और मैं भी कह कहकर पक चुका हूँ, लेकिन आपके एक लाइक शेयर और सब्सक्राइब से आपको पता है कितने लोगों की रोजी रोटी चलती है। यहाँ पर कैमरामैन है, एडिटर्स और मैं हूँ। तो प्लीज़ यार कर दो, एक मिनट के लिए वीडियो को पॉज करें और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। ये मत सोचना कि कोई और करेगा, वो भी ये सोचते हो निकल जाते हैं। तो प्लीज़ अभी कर दीजिए, कर दो प्लीज़।
अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से देश कैसे लाभ प्राप्त करते हैं। सिंपल सी बात है भाई, अगर व्यापार करेंगे दूसरे देशों से तो करेंसी आएगी उनकी, हमारा प्रोडक्शन बढ़ेगा। अगर हम दूसरे देशों से व्यापार करेंगे तो सीधी सी बात है पैसा ही आएगा, पैसा आएगा तो हमें फ़ायदा ही होगा। अब देखो फर्स्ट पॉइंट इसमें, यह विश्व की अर्थव्यवस्था को लाभान्वित करता है यदि विभिन्न राष्ट्र वस्तुओं के उत्पादन या सेवाओं की उपलब्धता में श्रम विभाजन तथा विशेषीकरण को प्रयोग में लाएं। इस लाइन में ये कह रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार तभी सभी को फ़ायदा देगा जब सारे राष्ट्र क्या करें, अच्छे से श्रम का विभाजन करें और विशेषीकरण करें, यानी कि एक ही टाइप की स्किल पर फोकस करें, स्पेशलाइज्ड बने किसी चीज़ के। अगर कोई स्पेशलाइज्ड बनेगा तो क्या होगा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में मुनाफा हो पाएगा। ये बात बिल्कुल ठीक भी है, विशेषीकरण होना चाहिए व्यापार में, तभी अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर चीज़ें बिकती हैं। जैसे कि महिंद्रा कंपनी अब सिर्फ कार बनाती है, उसकी कारों की स्पेशलाइजेशन है, एक ही चीज़ पे वो फोकस रखती है, तो इस वजह से अच्छी कार बना पा रही है ना वो। टाटा जो है वो बहुत सारी हैवी गाड़ियाँ बनाता है, ट्रक, बसेस, पता नहीं क्या क्या, तो कितने देशों में वो चीज़ें एक्सपोर्ट होती हैं, क्योंकि टाटा उस पर बहुत फोकस कर रहा है उस एक चीज़ पर। तो ऐसे ही जब एक चीज़ पर फोकस किया जाता है तो अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में उसकी मांग बढ़ती है और व्यापार में बढ़ोतरी होती है। यही कह रहे हैं ये कि हमें अच्छे से श्रम का विभाजन करना चाहिए और विशेषीकरण करना चाहिए, यानी स्पेशलाइजेशन करनी चाहिए चीज़ की, तभी क्या होगा, अर्थव्यवस्था बढ़ेगी। हर प्रकार का विशिष्टीकरण व्यापार को जन्म दे सकता है, यानी हर टाइप की जो स्पेशलाइजेशन है उससे व्यापार बढ़ सकता है। तीसरा है, इस प्रकार अंतर्राष्ट्रीय व्यापार वस्तुओं और सेवाओं के तुलनात्मक लाभ, परिपूरकता और हस्तांतरणीयता के सिद्धांत पर आधारित होता है और सिद्धांत यह है व्यापारिक भागीदारों को समान रूप से लाभदायक होना चाहिए। इसमें सिंपली ये कह रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में चीज़ों को इधर से उधर भेजा जाता है, सेवा यानी कि सर्विसेज को इधर से उधर भेजा जाता है, एक दूसरे की परिपूरकता होती है, यानी कि अगर इस चीज़ की कमी यहाँ पे है तो वो चीज़ यहाँ पे सप्लाई हो जाती है, अगर कहीं पर कोई और दूसरी चीज़ की कमी है तो वहाँ पर वो चीज़ सप्लाई हो जाती है। तो ऐसे ही चीज़ें ट्रांसफ़र होती रहती है और इन्हीं चीज़ों पर आज का जो व्यापार है वो टिका हुआ है। इससे क्या होता है, जितने भी व्यापारी भागीदार हैं, यानी जितने भी देश आपस में व्यापार कर रहे हैं, उन सभी को फ़ायदा होता है। ठीक है, तो थोड़ी सी आपको लिखी हुई लाइन टफ लग सकती है, पर इसका मीनिंग बिल्कुल सिंपल ये है कि अगर देश आपस में व्यापार करते हैं तो इससे एक दूसरे की मदद होती है, ठीक है, और सभी को लाभ पहुंचता है।
अब देखो फोर्थ पॉइंट, आधुनिक समय में व्यापार विश्व के आर्थिक संगठन का आधार है और यह राष्ट्रों की विदेश नीति से संबंधित है। आज के टाइम पे जो व्यापार है, हमारा ट्रेड है, वो बहुत ही मेन चीज़ है। इकोनॉमिकली अगर उसको देखें तो वो बहुत ही मेन चीज़ है। आजकल देश आपस में व्यापार करना चाहते हैं तो व्यापार जो है वो राष्ट्रों की विदेश नीति से भी रिलेटेड है। फिफ्थ पॉइंट है, सुविकसित परिवहन तथा संचार प्रणाली से युक्त कोई भी देश अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में भागीदारी से मिलने वाले लाभों को छोड़ने का इच्छुक नहीं है। आज के टाइम पे इतने अच्छे अच्छे परिवहन हो चुके हैं, ट्रांसपोर्टेशन हो चुका है, कम्युनिकेशन नेटवर्क फैल चुका है, इसकी वजह से कोई भी देश नहीं चाहता कि वो पीछे रह जाए व्यापार में। तो आजकल लगभग सभी देश आपस में व्यापार कर रहे हैं।
लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मुझे पता है ये लाइन सुन सुनकर आप लोग बोर हो चुके हो और मैं भी कह कहकर पक चुका हूँ, लेकिन आपके एक लाइक शेयर और सब्सक्राइब से आपको पता है कितने लोगों की रोजी रोटी चलती है। यहाँ पर कैमरामैन है, एडिटर्स और मैं हूँ, तो प्लीज़ यार कर दो। एक मिनट के लिए वीडियो को पॉज करें और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। ये मत सोचना कि कोई और करेगा, वो भी ये सोचते हुए निकल जाते हैं। तो प्लीज़ अभी कर दीजिए, कर दो प्लीज़।
अगर आपको ज्योग्राफी के हैंड रिटन नोट्स पीडीएफ चाहिए तो हमें इस नंबर पर व्हाट्सएप करें। आपको सिंपली इस पर ट्वेल्थ ज्योग्राफी नोट्स लिख के मैसेज सेंड करना है। आपको नोट्स बहुत ही नॉमिनल प्राइजेस पर मिल जाएंगे। अगर आप अदर सब्जेक्ट्स के भी चाहते हैं तो आपको ट्वेल्थ लिख के आगे वो सब्जेक्ट मेंशन करना है। जैसे आपको हिस्ट्री की चाहिए तो ट्वेल्थ हिस्ट्री नोट्स, पॉलिटिकल की चाहिए तो ट्वेल्थ पॉलिटिकल नोट्स लिख के मैसेज सेंड करना है। And other details you will get on WhatsApp. Thank you.